Hey guys, welcome to all of you on our channel that is Achieve IAS. तो गाइस uh, आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो डिस्कस करेंगे हम difference between early and later Vedic age. तो Early और Later Vedic Age ये आपका पार्ट है एंशिएंट इंडिया का, जिसमें हम बेसिकली डिफरेंस देखेंगे कि सोशल, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक लाइफ में या रिलीजियस लाइफ में जो लोग Early वैदिक में रहते थे और लेडिक Later वैदिक में रहते थे उनमें क्या डिफरेंस था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए Early Vedic Age की अगर हम बात करें तो पहले हम फर्स्ट ऑफ ऑल हम Early Vedic Age को डिस्कस करेंगे। तो Early Vedic Age की बात है टाइमलाइन की, तो टाइमलाइन कितनी है? तो अब ये जो स्टार्ट होती है ये 1500 बीसी से स्टार्ट होके आपकी 1000 बीसी तक चलती है। सो अराउंड 3500 ईयर्स एगो पहले ये आपकी हम इसको लेते हैं कि ये स्टार्ट होती है Early Vedic Age, तो 3000 ईयर्स एगो के तक ये ख़त्म हो जाती है। तो इसके जो सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन हैं जो हम जिसको जिसके थ्रू हमें ये पता चलता है कि Early वैदिक लाइफ कैसी थी, तो वो है आपका ऋग्वेद। तो ऋग्वेद जो है आपका ओल्डेस्ट बुक है जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में कंपोज हुई है। ये संस्कृत में, वैदिक संस्कृत में बनाई गई थ्रू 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 द अपने जो सेजेस थे या ऋषिज जिनको हम बोलते थे, उन, उन, उन्होंने इसको कंपोज किया। तो ये हमारा सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है। So you might be wondering कि देखिए ये तो रिलीजियस टेक्स्ट है, तो इससे कैसे History की इंफॉर्मेशन ली जा सकती है। तो गाइज हिस्टोरियंस क्या करते हैं कि कोई भी डॉक्यूमेंट है उसको उसके कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं। सपोज आज आप एक गाना बना रहे हो तो आप गाने में क्या करोगे, गाने में आप वो चीज़ें मेंशन करोगे जो आपने देखी हैं, जो आपने सुनी हैं, जो आप एक्सपीरियंस करते हो, तो वो सारी चीज़ें इसमें डाल दोगे आप। तो ऐसे ही क्या है, ऋग्वेद भी क्या था, जब जो जिन सेजेस ने बनाया उन्होंने वहाँ उस उसको बनाते वक्त जो उन्होंने देखा, जैसे रिवर्स देखी उन्होंने, जो उन्होंने एक्सपीरियंस किया या जो सोसाइटी की उनकी इमेज थी, उसके हिसाब से उन्होंने ऋग्वेद में हाइम्स जो थे वो बनाए। तो जो हिस्टोरियंस है इस चीज़ को रिलीजियस टेक्स्ट ना देखते हुए इसको एक एज अ सोर्स लेते हैं और इसका क्रिटिकल एनालिसिस करते हैं। क्रिटिकल एनालिसिस मतलब एक ऑब्जेक्टिव वे में कि हाँ इसमें से क्या हिस्टोरिकल है, क्या क्या माइथोलॉजिकल है। तो इस तरीके से हमें पता चलता है अपना डिफरेंट सोर्सेज के थ्रू डिफरेंट पीरियड्स के बारे में। स्पेशली एंशिएंट इंडिया की जो History है उसके रिगार्डिंग हमें ये जो सोर्सेज हैं इनको बहुत ध्यान से यूज़ करना पड़ता है। तो बात है, देखिए <clears throat> पहले Geography की बात करेंगे कि Early वैदिक पीपल जो थे वो किस Geography में थे। <clears throat> तो अगर गाइज हम ऋग्वेद के हाइम्स को देखें तो बार बार जो रेफरेंस आता है वो रिवर इंदस और उसकी ट्रिब्यूटरीज का, जो रावी, ब्यास, झेलम, चनाब, गंगा, गंगा और यमुना सिर्फ एक बार मेंशन है। ये जो इंदस की ट्रिब्यूटरीज हैं ये चार हैं। तो इन इनका बार बार मेंशन आता है, बार बार इनको प्रेयर्स की गई हैं। तो इससे क्या पता चलता है कि जो सेजेस ने ऋग्वेद बनाया था वो इन रिवर्स के अराउंड रह रहे थे। तो ये जो एरिया है वो नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया का पार्ट है अभी। तो गंगा और यमुना का एक बार मेंशन है, that means Ganga और यमुना के साथ वो फैमिलियर थे, लेकिन अभी इतना ज़्यादा उस तरफ को वो एक्सटेंड नहीं हुए थे। तो मेनली जो Geography है वो आज के आप एक लगा सकते हो Punjab, around around Punjab and this Haryana का कुछ पार्ट लगा सकते हो। तो रिलीजियस लाइफ कैसी थी? रिलीजियस लाइफ की बात है तो तीन गॉड्स को वर्शिप किया जाता था उनके द्वारा। ऋग्वेद में तीन गॉड्स का बार बार मेंशन आता है। एक है आपके अग्नि, एक है आपके इंद्र, एक है आपका सोमा। तो अग्नि क्या है? अग्नि है आपका गॉड ऑफ फायर, एज नाम से क्लियर है, हम अग्नि फायर को बोलते हैं, तो गॉड ऑफ फायर है। इंद्र क्या है? वारियर गॉड है, जो हमें हेल्प करते हैं ऋग्वेद के अकॉर्डिंग जब हमारी लड़ाई होती है तो एनिमीज़ के अगेंस्ट लड़ने में हमारी हेल्प करते हैं। तो सोमा क्या है? एक स्पेशल प्लांट है जिससे एक स्पेशल ड्रिंक प्रिपेयर की जाती है। तो इसको भी एक गॉड की फॉर्म गॉड की फॉर्म में रिगार्ड किया जाता था उस टाइम पे, because basically इसका अब क्लियर नहीं है कि सोमा कौन सा प्लांट था, लेकिन इसको पी के ज़रूर जो माइंड है वो उसमें थोड़ा थोड़ा इंटॉक्सिकेट हो जाता था और वो माइंड जो माइंड की स्टेट थी वो एक्साइटेड स्टेट में हो जाती थी, और इस चीज़ को उन्होंने इस इस एक्सपीरियंस से इसको स्टेटस दे दिया गॉड का। अब बात करते हैं आ, क्या ये यही तीन गॉड थे? नहीं, ये तीनों नहीं थे, और भी थे। स्पेशली अगर आपको पता हो, आज भी अगर हम हिंदुइज्म की बात करें तो नेचर वर्शिप बहुत है। तो उस टाइम के रिलीजन को हम हिंदुइज्म नहीं बोल सकते, हालाँकि हिंदुइज्म उसी में से इवॉल्व किया है। उस टाइम के रिलीजन को हम वैदिक रिलीजन बोलते हैं, लेकिन उसमें भी नेचर वर्शिप है। जैसे रिवर्स को बार बार प्रेयर्स की गई हैं, जैसे सतलुज ब्यास रिवर्स हैं उनको प्रेयर के, की, की, की जाती हैं, और भी जो है नेचर के जो एलिमेंट्स है जैसे अग्नि है उसको भी प्रे की जाती है। तो एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये जो रिवर्स के नाम हैं ये मॉडर्न नेम्स हैं। उस टाइम पे इन रिवर्स को अलग नाम नामों से जाना जाता था, वो उन नामों के बारे में हम आ, आ, किसी और लेक्चर में बात करेंगे। यहाँ पे हम मॉडर्न जो नाम है उनको ले रहे हैं। तो आ, और जो एक प्रैक्टिस थी रिलीजियस लाइफ में वो थी यजनास की। इनके बारे में कैसे पता चलता है जो हम यज्ञ बोल देते हैं, because जब भी कोई बैटल होती थी तो कुछ वेल्थ लूटी जाती थी अपने दुश्मनों के द्वारा, दुश्मनों से। उस वेल्थ का कुछ पार्ट जो था वो यज्ञ में ऑफर किया जाता था, मतलब एक रिचुअल होता था फायर में, उसकी ऑफरिंग्स की जाती थी। तो ये थी रिलीजियस लाइफ। अब बात आती है सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ की। तो सामाजिक और राजनीतिक लाइफ की बात है तो इसमें देखिए सामाजिक वे में कैसे हम समझते हैं कि जो जो Early वैदिक पीपल थे वो वो स्मॉल ग्रुप्स में ऑर्गेनाइज्ड थे। तो वो स्मॉल ग्रुप्स को उन्होंने उन दो टर्म्स यूज़ करते हैं वो इन इन ग्रुप्स को रेफ़र करने के लिए, विश और जना। तो ये जो दो टर्म्स हैं ये डिनोट करती हैं एक ग्रुप को, तो या कम्युनिटी को। तो डिफरेंट डिफरेंट जना या डिफरेंट डिफरेंट विश जो थे उनको उनको उनके प्रॉपर नाम से भी मेंशन किया गया है ऋग्वेद में, जैसे पुरु जना हो गया, भारता जना हो गया, यदु जना हो गया। तो ये डिफरेंट ग्रुप्स थे, ग्रुप ऑफ पीपल थे। है ये, है ये वैदिक वैदिक कल्चर का ही पार्ट थे। अब बात आती है कि वो खुद को क्या बुलाते थे। खुद को वो देखिए अप, अपने आप को वो आर्याज के नाम से भी बुलाते थे और अपने दुश्मनों को जो वो नाम यूज़ करते थे या दुश्मनों को या उन लोगों का जो उनके तरह रिचुअल्स नहीं करते थे या उनकी लैंग्वेज नहीं बोलते थे या उनकी कल्चरल प्रैक्टिसेस नहीं फॉलो करते थे या उनकी कल्चरल प्रैक्टिसेस डिफरेंट थी, उनको ये नाम से रेफर करते थे दासा दासाज एंड दास्यूज। तो लेटर ऑन चल के इस, इसका टर्म का मतलब बनता है स्लेव्स। तो पॉसिबिलिटी है कि ये जो ओपोनेंट्स थे इनको डिफीट करके जब ये हार जाते थे इनको स्लेव्स बना लिया जाता था। तो इन टर्म्स ऑफ वर्क, काम के टर्म्स में दो टर्म्स यूज़ करी गई हैं, ब्राह्मण्स और आपके राजास। तो ब्राह्मण्स क्या हैं, प्रीस्ट्स हैं जो आपके वेदास को कंपोज करते थे, उनको याद करते थे, उनको टीच करते थे। और राजास जो थे, राजास बेसिकली वो थे आपके जो वॉरियर्स हो गए, जो कम्युनिटी के एक तरह से लीडर थे, कम्युनिटी को प्रोटेक्ट करने का काम करते थे, किंग्स टाइप कह सकते हो। लेकिन इनको किंग हम उस टाइप में नहीं ले सकते, मोनार्किकल सिस्टम नहीं ले सकते, because जो लेटर ऑन राजास हुए हैं, किंग्स हुए हैं, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हुए हैं। जो Early Vedic Age की बात है, जो ये राजा थे वो इतने स्ट्रॉन्ग नहीं थे। जो मतलब कि इनकी जो अगर इनको सिंपली अगर मैं आपको बताऊं तो ये खुद भी अपनी मर्जी से नहीं बनते थे। जो जना होती थी, जो कम्युनिटी होती थी, वो खुद चूज़ करती थी इन राजास को अपनी असेंबलीज के थ्रू। तो आ, आ, बात ये होती थी कि जो जो ब्रेव थे, जो वैरियर पर्सन्स थे, उनको राजा चुन लिया जाता था। लेकिन ना तो वो परमानेंट थे, ना ये हेरिडिटरी थे। तो इनकी जो पोस्ट थी वो परमानेंट भी नहीं, नहीं, नहीं थी, हेरिडिटरी भी नहीं थी। तो कोई भी अगर डिसीज़न था, अगर लेना होता था, वो कंसेंसस से लिया जाता था, जो जो सहमति से लिया जाता था। असेंबलीज में स्पेशल असेंबलीज थी जिनमें ये सारा कुछ किया जाता था। अब नेक्स्ट जो बात थी अगर सोशल पॉलिटिकल लाइफ की, और, और एक बात इंपॉर्टेंट थी कि राजा के पास परमानेंट आर्मी नहीं थी। तो गाइज आपको पता होगा कि कोई भी स्टेट है उसको एग्जिस्ट करने के लिए रिसोर्सेज की ज़रूरत होती है, और, और रिसोर्सेज किससे आते हैं, टैक्सेस से। तो इस टाइम का Early Vedic Age का फीचर ये है कि स्टेट इतनी अभी स्ट्रॉन्ग नहीं हुई है। इन ए, मतलब कि क्या है, जो राजा है वो परमानेंट टैक्सेस नहीं ले रहा, वो किस पे डिपेंडेंट है, वो वॉलंटरी गिफ्ट्स पे डिपेंडेंट है जो उसको लेके आते हैं उसकी जो जना के लोग हैं, उसकी कम्युनिटी के लोग हैं, या वो वॉलंटरी गिफ्ट्स पे डिपेंडेंट है या वो जो वार में लूटी हुई बूटी थी, जब वेल्थ थी उस पर डिपेंड करता है। तो परमानेंट सोर्स ऑफ रेवेन्यू नहीं है। अब जब परमानेंट सोर्स ऑफ रेवेन्यू नहीं है तो ऑफ कोर्स उसके पास इतने रिसोर्सेज नहीं है, तो इसीलिए वो स्ट्रॉन्ग भी नहीं है और ना वो परमानेंट आर्मी रख सकता है जिसको रखने के लिए उसको रिसोर्सेज की ज़रूरत पड़नी थी, सैलरीज की फॉर्म में या और प्रोविजंस की फॉर्म में। तो ये जो बात है, ये राजा की इस तरह की पॉलिटिकल लाइफ थी। मतलब पॉलिटिकल लाइफ भी एक तरह से आप कह कह सकते हो कि स्टेट भी एक तरह से अपने प्रिमिटिव स्टेट में थी। मतलब प्रिमिटिव होता है कि एक शुरुआती दौर में, अभी अभी जो है स्टेट का इंस्टीट्यूशन जो है वो इतना स्ट्रॉन्ग नहीं हुआ है। अब बात आती है मटीरियल लाइफ की। तो गाइज मटीरियल लाइफ क्या थी उनकी, मतलब किस चीज़ को वैल्यू करते थे। तो बार बार रेफरेंस आता है, अगर हम ऋग्वेद को देखें क्रिटिकली तो बार बार रेफरेंस आता है हॉर्सेस का, कैटल का और सन्स का। प्रेयर्स हैं इनफैक्ट हॉर्सेस के लिए, कैटल के लिए, सन्स के लिए। तो ऑफ कोर्स जो जो पुत्र पुत्र को एक तरह से माना जाता था कि जो होने चाहिए एक तरह से, और कैटल को भी काफ़ी इंपॉर्टेंस दी जाती थी because जो कैटल प्रोड्यूस थी, जो एनिमल प्रोड्यूस थी, उस पर डिपेंडेंट थे। और हॉर्सेस का भी काफ़ी बार मेंशन आता है। इनफैक्ट बैटल्स होती थी तो उन बैटल्स में क्या होता था कि कैरियोट्स यूज़ किए जाते थे, जो आपके रथ हैं वो यूज़ किए जाते थे। तो कैरियोट्स का भी मेंशन आता है, कैरियोट्स की भी काफ़ी वैल्यू है। कैरियोट्स को आ, को योग जो जो, जो कैरियोट्स को बेसिकली कौन कौन कैरी करता था, हॉर्सेस कैरी करते थे। तो हॉर्सेस की भी इंपॉर्टेंस है। जो बैटल्स लड़ी जाती थी वो बेसिकली या कैटल के लिए लड़ी जाती थी या लैंड के लिए। तो लैंड क्या थी, उनके रहने के लिए चाहिए होती थी या पैस्चर लैंड चाहिए होती थी जहाँ पे जो ये जो कैटल है वो अपना फोडर खा सकें। तो ये इस चीज़ के लिए बैटल्स होती हैं और प्रेयर्स भी होती हैं इस चीज़ के लिए। लॉर्ड लॉर्ड जो आपके गॉड थे, इंदिरा गॉड, वारियर गॉड। तो ये जो है वो इनकी मटेरियल लाइफ है। अब हमारी बात आती है Later Vedic Age में कि Later Vedic Age में लाइफ कैसी थी, सोशल लाइफ, पॉलिटिकल लाइफ, उस उस टाइम की Geography कैसी थी या उनका उस उनका रिलीजन कैसा था। तो Later Vedic Age को अगर हम टाइम की बात करें तो ये थाउजेंड बीसी से लेके हम बात करते हैं इसकी सिक्स हंड्रेड बीसी की। तो अराउंड आप थ्री थाउजेंड ईयर्स एगो से लेके आप कह सकते हो around twenty six hundred years ago. तो इस टाइम के दौरान की बात है ये, इसको हम Later Vedic Age बोल देते हैं। और सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन इस टाइम के क्या हैं। अब सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन की बात करें तो पहले Early Vedic Age में हमारे पास सिर्फ ऋग्वेद थे, लेकिन इस टाइम में और भी वेद्स कंपोज किए गए और, और काफ़ी बुक्स थी जो कंपोज की गई जो as a source of information का काम करती हैं। जैसे आपका सामवेद हो गया, यजुर्वेद हो गया, अथर्ववेद हो गया, या और बुक्स जैसे रूल बुक्स, मनुस्मृति थी, तो काफ़ी और बुक्स बनी जो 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 रेफर की जा सकती थी।
अपना as a source of information refer की जाती हैं। अब Geography की बात करें तो मैंने जैसे आपको बोला कि वो कोई भी चीज़ अगर कंपोज होती है तो अपना उसका एक कॉन्टेक्स्ट होता है, इंटेलेक्चुअल बैकग्राउंड होता है, उसके मटीरियल कॉन्टेक्स्ट होता है, तो वो Geography इससे हम पता लगा सकते हैं। तो Geography में हमें ये पता चलता है कि ये जो लोग पहले पंजाब के अराउंड एरिया में थे, अब ये फर्दर ईस्ट एक्सटेंड हो चुके थे। जैसे फर्दर अगर हम बात करें इंडिया का रफ सा मैप बना के, तो पहले अगर जो इस एरिया में थे, अब उनका एक्सटेंशन किधर हो चुका था, ये जो आपका गंगा यमुना जो दोआब है, ये जो सारी गंजेटिक वैली है, ये ऊपर नेपाल है आपका, ऐसे नॉर्थ ईस्ट बनता है आपका, हाँ जी। तो ये जो है इनका इनका Geography है बेसिकली इस इस टाइम की Geography. तो अब बात आती है इस चीज़ की कि ये हमें पता चल कैसे चलता है, उसका मैंने आपको बता दिया कि कैसे हमें पता चलता है। नेक्स्ट चीज़ जो हम बात करेंगे वो बात है आपकी रिलीजियस लाइफ की। तो रिलीजियस लाइफ जो थी वो भी काफ़ी कम्प्लेक्स हो गई। तो जैसे पहले तीन गॉड्स थे, यजना का मेंशन आता था लेकिन वो इतने ज़्यादा एलेबोरेट नहीं थे, यज्ञ किए जाते थे, लेकिन अब जो यज्ञ हैं उनकी इंपॉर्टेंस जो थी वो इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि इनके एलेबोरेट प्रोसीजर्स हो गए, यज्ञ कम्प्लेक्स हो गए, हर एक पर्पज़ के लिए यज्ञ होने लगा, यज्ञ होने लगा, पुत्र की प्राप्ति के लिए या राजा बनने के लिए या कुछ भी मतलब आप कह सकते हो उसके लिए। मैं एक तरह से संस्कृत में तो स्कॉलर नहीं हूँ तो मुझे ये नहीं पता कि हाँ हाँ कितने कितने यज्ञ थे, लेकिन हाँ ये ज़रूर पता है कि यज्ञ जो यज्ञ थे वो कम्प्लेक्स हो गए। इन एडिशन स्पेसिफिक स्पेसिफिक यज्ञ बन गए अलग अलग पर्पसेस के लिए। स्पेशली राजा के लिए भी स्पेशल जो यज्ञ यज्ञ थे वो काफ़ी ज़्यादा बन गए। तो अब बात आती है राजा की पॉलिटिकल लाइफ की कि पॉलिटिकल लाइफ कैसी थी। तो इस टाइम पे आते आते जो स्टेट थी वो काफ़ी मेच्योर हो चुकी थी, स्टेट एज अ इंस्टीट्यूशन काफ़ी मेच्योर हो चुका था, राजा स्ट्रॉन्ग हो चुका था। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि राजा स्ट्रॉन्ग हो, हो चुका था। पहले जो राजा था वो जना का था कि एक आ, मतलब कि जना का मतलब ग्रुप ऑफ पीपल, वो जना का था, लेकिन अब राजा किसका बनने लगा, राजा बनने लगा जनापदा का। तो जना जैसे मैंने आपको बताया इसका मतलब है आपका कम्युनिटी, ग्रुप ऑफ पीपल। पदा जो था टर्म यूज़ की जाती है टेरिटरी के लिए। तो राजा के अब सिर्फ लोग नहीं थे, राजा की एक टेरिटरी भी थी, राजा की एक टेरिटोरियल स्टेट थी जिसकी बाउंड्रीज थी। तो एक एक तरह से कह सकते हो उसके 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 मतलब कंपिटिटर्स भी होने लगे थे। अब एक टेरिटरी से वो अपनी इन्फ्लुएंस को बढ़ाना चाहता था। सपोज यहाँ पे राजा एक था, दूसरा यहाँ पे था, तो उनके पास उन, उन दोनों के माइंड में कंटिन्यूसली चलता रहता था कि हाँ हम ये टेरिटरी भी एक्वायर कर लें। तो अब देखिए राजा की पावर स्ट्रॉन्ग हुई, तो राजा की पावर अगर स्ट्रॉन्ग होती है तो जैसे मैंने आपको बताया Early Vedic Age में राजा की पावर इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है और जो जना है वो और उसकी असेंबलीज जो है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तो अगर आप मुझे लो या अपने आप को लो, अगर आप गाँव के सरपंच हो, पहले आप क्या चुने जाते हो, अगर आप इतने ज़्यादा पावरफुल हो जाते हो, सपोज मैं कहता हूँ कि मैं अब आपका परमानेंट वो बन गया, सरपंच बन गया, अब चुनने की ज़रूरत नहीं है, आपको मुझे फॉलो करना पड़ेगा। तो देखिए अकेले रिसोर्सेज होने ज़रूरी नहीं है, रिसोर्सेज से काम नहीं चलता। रिसोर्सेज के साथ साथ आपके पास एक लीगल अथॉरिटी टाइप कह लो आप, या मॉरल अथॉरिटी होनी चाहिए। तो वो जो रिलीजियस, वो जो क्लेम था, स्ट्रॉन्गर पावर का क्लेम, वो कैसे राजा ने अपने आप को स्टेब्लिश किया, स्ट्रॉन्गर पावर को कैसे जस्टिफाई किया, वो जस्टिफाई किया with the with the relation, quid pro quo relationship with, uh, with the priests, Brahmins. तो क्या हुआ कि जो, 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 अ, ब्राह्मण्स थे उन्होंने, अ, मल्टीपल, अ, रिचुअल्स बना दिए, यज्ञ बना दिए, अ, और बोला गया कि अगर राजा इनको करेगा तो उसके पास उसको वो एक तरह से गॉड के द्वारा, भगवान के द्वारा खुद, खुद एक तरह से चुना हुआ बन जाएगा लोगों के ऊपर रूल करने के लिए। अगर वो कुछ यज्ञ करता है तो वो स्ट्रॉन्ग बन जाएगा और उसके पास अथॉरिटी आ जाएगी। तो इसीलिए हम डिफरेंट डिफरेंट रिचुअल्स का मेंशन पाते हैं। जैसे एक अश्वमेध सेक्रीफाइस था जिसमें हॉर्स सेक्रीफाइस, हॉर्स को सेक्रीफाइस किया जाता था, एक हॉर्स को, राजा के हॉर्स को खुला छोड़ दिया जाता था और वो जिस, जिस टेरिटरी में एंटर करता जाता था, अगर उस टेरिटरी का राजा उसको रोकता था तो जो राजा जो ये यज्ञ, अश्वमेध यज्ञ करता होता था उसके साथ उसको, अ, अ, बैटल लड़नी, लड़ाई लड़नी पड़ती थी, युद्ध करना होता था। तो अगर वो रोकता था तो युद्ध करना होता था, अगर वो नहीं रोकता तो ये मान लिया जाता था कि जो, जो, जो वो राजा है जिसने उसको अपनी टेरिटरी में नहीं रोका, उस राजा, राजा ने जो, जो अश्वमेध सेक्रीफाइस कर, करने वाला राजा है उसको अपना सुपीरियर मान लिया है। तो जब, अ, अश्वमेध, अ, यज्ञ, यज्ञ होता था तो वो, वो जो दूसरा राजा था वो पहले राजा के लिए गिफ्ट्स लेके आता था। तो, अ, ये जो यज, यज्ञ होते थे वो काफ़ी इलेबोरेट होते थे, काफ़ी कम्प्लेक्स होते थे और का, काफ़ी पॉम्प जुड़ी होती थी इन, इन, इन सेक्रीफाइसेस के अराउंड। तो जब ये होते थे तो, तो लोग देखने आते थे, लोग गिफ्ट्स लेके आते थे, लोगों को, लोग दूर से देखते थे, एलेबोरेट प्रोसीजर्स होते थे, राजा की फैमिली, राजा के वाइफ्स, राजा के स-, जो लड़के हैं वो, वो उनसे भी कुछ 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 माइनर रिचुअल्स करवाए जाते थे और ज़ोर ज़ोर से जैसे मंत्र बो-, गाए, बोले जाते थे और अग्नि में ऑफर किए जाते थे। तो इस एक, एक पूरा इन्वायरमेंट क्रिएट कर दिया जाता था, अ, एक पूरा ही एक तरह से आप कह लो चार्ज्ड, अ, चार्ज्ड मिल्यू क्रिएट कर, कर दिया जाता था और बिल्कुल ऐसा लगता था कि भगवान खुद धरती पे आके उस राजा को राजा बना गए। तो एक देखिए एक अब इस, अब इस चीज़ में डाउट ये आता है कि why, uh, only ब्राह्मण्स ऐसा क्यों करेंगे? तो बात गाइज इसकी हम अब बात करेंगे अभी सोशल लाइफ में, तो आपको क्लियर हो जाएगा। तो सोशल लाइफ की बात है कि ब्राह्मण्स ऐसा यज्ञ क्यों करते थे, राजा को क्यों अथॉरिटी देते थे, इसकी क्लैरिटी हम सोशल लाइफ से लेंगे, उसके बारे में अभी हम अभी बात करेंगे, लेकिन पहले सोशल लाइफ देख लें। तो सोशल लाइफ भी कम्प्लेक्स हो चुकी थी। हम मेंशन पाते हैं चार वर्ण का। तो ये वर्ण जो थे वो एक तरह से पहले जैसे कम्युनिटी को सिर्फ जना बोला जाता था, अब इस कम्युनिटी को फर्दर डिवाइड कर दिया गया इनके कामों के बेस पे, on on the basis of their occupation. तो चार वर्ण बनाए गए और चारों वर्ण हायरार्की में थे, प्रॉपर उनकी एक हायरार्की थी। अपना एक टॉप पे था, एक दो बीच में थे और तीसरा चौथा जो था वो सबसे नीचे था। तो ये जो आपके वर्ण थे वो वो ऐसा नहीं था कि अपनी मर्जी से चुने जाते थे, वो हेरिडिटरी होते थे। जो आपके आपका बर्थ जिसमें जिस ऑक्यूपेशन में होता था, सपोज आपके फादर अगर गोल्ड स्मिथ हैं, सोने का काम करते हैं, तो आप अगर उनके घर में पैदा हुए तो आपका जो वर्ण था वो वो एक वैश्य वर्ण होता है, गोल्ड स्मिथ्स के लिए ये वर्ण चूज़ किया गया था। तो उसमें आप मतलब आप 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 वैश्य ही रहोगे, आप आप ब्राह्मण नहीं बन सकते, आप क्षत्रिय नहीं बन सकते या आप शूद्र नहीं बन सकते। तो इस तरीके से ये बर्थ के बेसिस पे डिसाइड होता था। तो ब्राह्मण्स का काम क्या था, ये टॉप पे थे, पहले नंबर पे आते थे ब्राह्मण्स। चार वर्ण थे ब्राह्मण्स, क्षत्रियास ये दूसरे नंबर पे, वैश्यास ये तीसरे नंबर पे, शूद्रास जो आते थे वो चौथे नंबर पे। तो ब्राह्मण्स का काम क्या था, ये प्रीस्ट्स थे, तो ये सेक्रीफाइस प्रमोट करते थे, स्टडी करते थे वेद्स को और उनको टीच करते थे। और then क्षत्रियास आगे आपके क्षत्रियास जो थे वो वो थे राजास एंड वैरियर क्लासेस। तो क्षत्रियास का काम क्या था, वो आपके युद्ध लड़ते थे या कह लो आप, आप एक टेरिटरी पे रूल करते थे और लोगों को लोगों को प्रोटेक्ट करते थे। तो उनको वॉरियर क्लास को क्षत्रिय बोल दिया गया। और वैश्यास क्या थे, वैश्यास बेसिकली ट्रेडर कम्युनिटीज थी, फार्मर्स थे जैसे, और कुछ क्राफ्ट्स पर्सन्स थे जैसे गोल्ड स्मिथ हो गया या आयरन स्मिथ हो गया। तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्राफ्ट्स थे, उनको उनको वैश्य बोल दिया गया। एंड then शूद्रास की बात आ गई थी, वो शूद्रास जो थे वो सबसे लोअर लेवल पे थे, जिनको क्या करना था, थ्री वर्ण्स को अपर वाले तीसरे ऊपरे ऊपर वाले तीन वर्ण वर्णों को सर्व करना था। तो ये जो चार वर्ण थे इनमें से तीन जो थे that is Brahmins, Kshatriyas and Vaishyas, तो ये इनको अलाउड था रिचुअल्स को परफॉर्म करना। तो ये जो थे वो यज्ञ कर सकते थे, लेकिन शूद्रस को यज्ञ नहीं करना अलाउड था, वो यज्ञ नहीं कर सकते थे और साथ ही साथ वुमेन को भी अलाउड नहीं था। तो और थोड़ा टाइम लेट चल के क्या होता है कि एक और एक एक और ग्रुप बना दिया जाता है जिसको रेफ़र किया जाता है अनटचेबल, अछूत के नाम से जिसको बोला जाता था। डिफरेंट टर्म्स हिस्टोरिकली यूज़ करी गई हैं उस टाइम पे। ये कुछ ऐसे ग्रुप थे जो जिन जिनका काम होता था कि हाँ जैसे बरियल बरियल प्रोसीजर्स में हेल्प करना, जो डे, जो डेड है उसको उसको डिस्पोज ऑफ करने में करने का काम हो गया, या क्रीमेशन का काम हो गया, या इनका कुछ काम ऐसा होता था जिसको ये माना जाता था कि इन अगर ये ऐसा काम करते हैं कि अगर इनके साथ टच में आ जाएंगे तो वो पोल्यूटिंग हो जाएगा टच, तो वो, वो उस उसके लिए इस इनको क्या किया जाता था कि इनके साथ एक तरह से डिफरेंस बना के रखा जाता था। और इनको सब ये सबसे लोअर लेवल पे होते थे, इनका कोई वर्ण नहीं होता था, इनको अवर्ण भी बोला जाता था, मतलब इनका ये किसी भी वर्ण को बिलोंग नहीं करते थे। तो ऑफ कोर्स अगर हम बात करें आज के टाइम की, तो गाइज आपको लगता होगा कि हाँ this is very unfair. In fact democratic times में अगर हम इस इस तरह से हायरार्की की बात करें और किसी को बोलें कि आप अछूत हो, आप पल्यूटिंग हो, that is that is very very orthodox और बहुत गंदा लगता है उसको सुन के। लेकिन अभी हम इस चीज़ के उसमें नहीं जाएंगे कि क्या चीज़ सही है क्या चीज़ गलत है। I am here teaching you history, तो हिस्ट्री का मैं टॉपिक पढ़ा रहा हूँ कि इस, कि उस टाइम की सोशल लाइफ कैसी थी। वो चीज़ गलत थी, वो बिल्कुल ठीक है, गलत थी, लेकिन अभी जो पर्पस हमारा है वो वो हिस्ट्री है। तो बात आती है, जैसे मैंने आपको ऊपर बोला कि ब्राह्मण्स क्यों हेल्प करते थे राजा की उसको उसकी अथॉरिटी दिलाने में। अब बात क्या थी कि जो मनु स्मृतिज थी, जो जो रूल बुक्स थी या और भी जो सोसाइटी के रूल्स थे, वो ब्राह्मण्स के द्वारा बनाए जाते थे। ऑफ कोर्स ये चार वर्ण भी जो थे वो वेद में पुरुषुक्ता हाइम हाइम था एक, उसमें उसमें से निकाल उसमें से ये बोला गया कि ये चार वर्ण चार वर्ण पैदा हुए, जो आपके ब्रह्मा थे उनके उनके हेड से ब्राह्मण्स निकले, शोल्डर्स और आर्म से आपके क्षत्रियाज एंड थाइज से बने वैश्याज और फुट से बने शूद्राज। तो ये एक मतलब कि उनके द्वारा ये रूल बनाया गया था। और भी काफ़ी रूल बनाए गए थे कि हाँ मैरिज कैसे होनी है या ओकू कह के कौन क्या करेगा वो कैसे डिसाइड होना है, वो सारा कुछ ये रूल बुक ब्राह्मण्स के द्वारा बनाए जाते थे। तो अब उन ये ये रूल्स को हर कोई फॉलो नहीं करता था। ऑफ कोर्स अगर आप आज भी हो, अगर आप सपोज आपको कोई बाहर से आके बोले कि आप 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 तो नीच हो, आप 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 हमारे इक्वल नहीं हो, तो आप खुद बोलोगे कि भाई तू कौन है हमें ये बताने वाला कि मैं क्या हूँ, है ना। तो अगर पहले चीज़ अभी अभी स्टार्ट नहीं हुई है, सपोज अभी रिलीजियस सैंक्शन नहीं मिली है, तो अब उस चीज़ को अनफोर्स करना मुश्किल हो जाता था। जैसे क्षत्रिय कुछ राजा जो थे वो खुद को ऊपर कंसिडर करते थे ब्राह्मण से, कुछ जो थे लोग थे वो बोलते थे कि देखिए ऑक्यूपेशन जो है काम हर एक का काम है, ऑक्यूपेशन के हिसाब से ऐसा ऑक्यूपेशन के हिसाब से वर्ण मतलब बर्थ के हिसाब से वर्ण नहीं होने चाहिए, जो काम के हिसाब से होने चाहिए। कुछ सोचते थे कि ऑक्यूपेशन का बेसिकली पर्पस काम करना है और इसमें से कोई, इसमें कोई अच्छी बात नहीं है, कोई बुरी बात नहीं है, हायरार्की नहीं होनी चाहिए, सभी इक्वल होने चाहिए। कुछ कहते थे कि सभी को रिचुअल्स कर, करने देने चाहिए, यज्ञ करने देने, यज्ञ करने देने चाहिए। तो ये जो थी, जो चैलेंज आता था, जो लोग नहीं मानते थे, तो उस चीज़ को एक तरह से एनफोर्स करवाने का काम था ब्राह्मण्स का। तो वो चाहते थे कि ये रूल्स को माना जाए, इस इन इन चीज़ों को सभी माने। तो जब राजा को वो एक लेजिटिमेसी प्रोवाइड करते हैं, यज्ञ परफॉर्म करते हैं, उसको एक प्रॉपर अथॉरिटी दिलवाते हैं, मोरल सैंक्शन दिलवाते हैं, लोग उसको मतलब एक तरह से ये, ये एक स्पिरिचुअलिटी और रिलीजन के साथ एसोसिएट कर जाता है और राजा को पावर मिल जाती है यज्ञ करने से। तो जो ब्राह्मण्स बोलते थे वो अनफोर्स किया जाता था राजा के द्वारा, because state का काम क्या होता है, लॉज को और रूल्स को एनफोर्स करना। तो इसको हम बोल देते हैं कि क्यू क्विड प्रो क्यू क्यू जो रिलेशनशिप था, लेन देन का एक तरह से हम कह सकते हैं नेक्सस था। तो ये बात थी। अब बात आ गई मटेरियल लाइफ की इस टाइम की। तो मटेरियल लाइफ भी जैसे थी कम्प्लेक्स हो चुकी थी, जैसे हमने चा, चार वंश का मेंशन पाया। तो कुछ लोग प्रीस्ट थे, कुछ क्राफ्ट्स पर्सनस थे, जो कुछ थे फार्मर्स थे, हंटर थे, गैदरर थे, फिशर फोक थे। कुछ जो लोग थे वो वो गरीब थे, उनके पास ना लैंड थी ना वो कुछ क्राफ्ट जानते थे, तो वो उन उन लोग वो लोग किसी और के खेतों में काम करते थे या अपनी लेबर ऑफर करते थे। तो उनके लिए जो टर्म यूज़ करी गई है वो है कमाकारास। तो ये लोग मतलब गरीब थे और ये किसी और को अपनी लेबर ऑफर करते थे। तो ये आज की डिस्कशन डिस्कशन है जिसके जिसमें हमने ये पढ़ा कि जो डिफरेंस है Early और Later Vedic Age का वो क्या था। तो गाइज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। इस Telegram चैनल पे हमारे साथ thirty four thousand plus students हमारे साथ एसोसिएटेड हैं और यहाँ पे हम काफ़ी स्टडी रिलेटेड कंटेंट या जनरल नॉलेज रिलेटेड कंटेंट या या अगर आपको जनरल चीज़ों में इंटरेस्ट हो तब भी हम ऐसी चीज़ें यहाँ पे अपलोड करते रहते हैं। तो आप इस चैनल में के साथ थ्रू हमारे साथ जुड़ सकते हो और हमारे साथ बने रह सकते हो, हमारी अपडेट्स के बारे में एक तरह से अपडेट रह सकते हो। तो this is all about for today's video. तो thanks a lot, have a very nice day ahead, thank you.